नमस्कार, मैं हूं Dr. Sunil Satyarth। आज के वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में हम जिस विषय पर चर्चा करने वाले हैं वह है आंतों की सफाई। आपकी आंतें अधिक गंदी हो गई हैं, उसमें कचरा जम गया है और उसको साफ करना है। साफ क्यों करना है? क्योंकि आपको कब्ज की समस्या रहने लगी है, भूख न लगने की शिकायत होने लगी है और आपका लैट्रिन भी सही नहीं हो रहा है, पेट में गैस बनने की भयंकर बीमारी शुरू हो गई है। कभी-कभी लगता है कि आपको शुगर की समस्या हो जाएगी या शुगर हो गया है, ब्लड प्रेशर की समस्या रहती है, तो ज़रूरी है कि आप अपने आंतों की सफाई करें। लेकिन आंतों की सफाई कैसे करें, आइए इस वीडियो में हम जानते हैं। तो नमस्कार, आइए वीडियो को शुरू करते हैं। अपने आंतों की सफाई करने के लिए आपको क्या करना है, इस पर पूरा प्रोसीजर आपको हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। लेकिन इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक करना होगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि अपनी आंतों की सफाई आप कैसे कर सकते हैं। अगर आंतों में आपके कचरा भर गया है और उसको आंतें अवशोषित कर रही है तो जाहिर सी बीमारी है कि आपके खून भी गंदा हो जाएगा और खून खराब होने के वजह से आपके शरीर में विभिन्न प्रकार की बीमारियां जैसे कि खुजली, दांत खाज की समस्याएं, शरीर में खुजली होना, जलन होना इत्यादि समस्याएं भी उत्पन्न हो जाती हैं। तो आपको चाहिए कि सबसे पहले रात्रि में सोते समय, यानी कि रात्रि का जो भोजन आप करते हैं उसको शाम को सात बजे से पहले पहले भोजन कर लें और सुबह किसी भी तरह से आप आठ बजे के बाद ही भोजन करें, यानी कि नौ से दस के बीच में भोजन करें। उससे पहले आपको करना ये होगा कि अपने आंतों की सफाई करने के लिए सुबह नित्य कर्म इत्यादि करने के बाद लगभग आठ बजे के करीब में आपको एक गिलास सफ़ेद पेठे का रस पीना होता है। पेठे का रस बनाने के लिए आपको करना ये होता है कि पेठे के छिलकों को उतारेंगे, उसमें जो बीज होता है उस बीज को भी निकाल लेंगे और उसके बाद उसके गूदे का रस निकालेंगे। रस निकालते समय इस बात का ध्यान रखेंगे कि बिल्कुल रस अच्छे से निकल जाए और उसमें रस निकालते समय आप बेल पत्र भी दो तीन डाल देंगे।
बेलपत्र शुगर के रोगियों के लिए रामबाण होता है और अगर नित्य रूप से इसका प्रयोग अगर आप करते हैं, यानी कि आप सफ़ेद पेठे के रस में दो या तीन पत्ता बेलपत्र का रस भी यूज करते हैं तो आपको शुगर की समस्या बिल्कुल होने ही नहीं पाएगी और अगर है तो वो ठीक होने लगेगी धीरे धीरे। तो इसको सुबह आठ बजे इस जूस को आपको पीना है और पीने के बाद एक घंटे तक किसी भी प्रकार का कोई आहार मुख द्वारा नहीं लेना है। आप देखेंगे कि धीरे-धीरे आपका पेट साफ होने लगेगा और इस आहार को लेने के एक हफ्ते के बाद, यानी कि अगर नित्य इस ड्रिंक को आप एक हफ्ते तक लगातार लेते हैं तो आपका पेट बिल्कुल साफ होने लगेगा, आपके चेहरे पर आंखों में चमक आने लगेगा, शरीर से जो भी खुजली इत्यादि दांत खात की समस्याएं हैं वो भी ठीक होने लगेंगी, ब्लड प्रेशर कंट्रोल हो जाएगा, शुगर कंट्रोल होने लगेगा, कब्ज गैस की समस्या ठीक होने लगेगी, आपको भूख बढ़ने लगेगा। और इसका प्रयोग आपको लगातार तीन महीने तक करना होता है। आपकी आंतें बिल्कुल साफ हो जाएंगी, आप बिल्कुल नए और तरोताज़ा अनुभव करने लगेंगे। तो दोस्तों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट कर जरूर बताइएगा। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।